So hey everyone, welcome to Unacademy Aarogya. कैसे हो सभी लोग? तो आई होप सभी लोग बढ़िया होंगे, घर बैठे मस्त वे में आप लोग अपने प्रिपरेशन कर रहे होंगे। तो आज का वीडियो काफी ज्यादा खास होने वाला है सभी के सभी स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Do's and Don'ts term 1 के एग्जामिनेशन के लिए क्या रहने वाले हैं, जो आप लोग की प्रैक्टिस के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग की प्रिपरेशन के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और कहीं ना कहीं आपके रिजल्ट को और ज्यादा बेटर बनाने के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इन Do's and Don'ts पे ध्यान देना बहुत जरूरी है। अगर आप लोगों ने इसको इनिशियल टाइम पे ध्यान दे दिए तो जो बचे हुए 1 मंथ है उसमें आप लोग बहुत बढ़िया प्रिपरेशन करके टर्म 1 में बहुत बढ़िया मार्क्स ला सकते हो। सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरीके का कंटेंट हम आप लोग के लिए रेगुलर इस चैनल पे लाते रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो जैसे जैसे एग्जाम करीब आने लग जाता है, टेंशन बहुत ज्यादा बढ़ने लग जाती है और हमसे गलतियां भी काफी ज्यादा बढ़ने लग जाती है। तो कौन से डूज हम लोग को करना है, कौन से डोंट्स हम लोग को नहीं करना, उन सब के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो आप लोग अगर क्लास 10 से हो या क्लास 12 से हो तो दोनों के लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल सेशन रहने वाला है। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं डूज से। तो सबसे पहले आप लोग को अपने सिलेबस को जानना बहुत जरूरी है। मैं बार बार हर वीडियो में ये बात कहता हूं, क्योंकि मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट्स एक गलती कर लेते हैं कि कहीं ना कहीं वो अपने सिलेबस पे ध्यान नहीं देते और सिलेबस से हट के चीजों को पढ़ने लग जाते हैं। कम टाइम बचा हुआ है, हमें स्मार्ट वर्क करने की जरूरत है as compare to hard work. तो एक चीज याद रखिए, सिलेबस के रिड्यूस वाले पैटर्न के अकॉर्डिंग फॉलोअप करने की कोशिश करें और कौन कौन सी चीजें, कौन कौन से चैप्टर आप लोग के टर्म 1 के अंदर आए हैं, उन सब लोग को आप लोग को देखना बहुत जरूरी है। तो आप लोग सीबीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट से जाके न्यू सिलेबस को डाउनलोड कर लीजिए, जो आप लोग के लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा। क्योंकि सिलेबस अगर आप लोगों ने जान लिया तो मेजोरिटी ऑफ थिंग्स तो आप लोग की यहीं पे कंप्लीट हो जाएगी, क्योंकि आप लोग रेक्टिफाई कर पाओगे कि किस तरीके से किस टॉपिक को कितना वक्त आप लोग को देना है। नेक्स्ट जो चीज आप लोग को करना है वो है एनसीईआरटी। याद रखिए, अब लास्ट मोमेंट बचा हुआ है, इस टाइम पे आप लोग को बड़ी बड़ी रेफरेंस बुक को उठाने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। आप लोग को अपने रिफाइंड नोट्स के साथ साथ एनसीईआरटी को पढ़ना बहुत जरूरी है, क्योंकि टर्म 1 का एग्जामिनेशन है, हम में से कोई नहीं जानता है कि एग्जाम में किस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे। तो सीबीएसई इसको बनाने वाली है, तो कहीं ना कहीं सीबीएसई यार मैक्सिमम चीजें एनसीईआरटी से कवर अप करवाएगी और ये एक पूरा का पूरा रिकॉर्ड है कि हमेशा एग्जामिनेशन में एनसीईआरटी से ही काफी सारी चीजें पूछी जाती है। तो आप लोग को पॉइंट टू पॉइंट एनसीईआरटी को कवर अप करना है लास्ट के 30 डेज के अंदर, जो आप लोग के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे आप लोग के कॉन्सेप्ट को और ज्यादा बेटर बनाने में। अब अगली चीज निकल के आती है, मैक्सिमम लोग करते क्या है कि यार कॉन्सेप्ट पढ़ के चल जाएंगे डायरेक्टली और बोलेंगे कि एग्जाम में अच्छे से प्रिपेयर कर सके। ऐसा नहीं करना है आप लोग को, आप लोग को प्रैक्टिस करना है क्वेश्चंस की। आप लोग सैंपल पेपर के थ्रू कर सकते हो। सैंपल पेपर के थ्रू अगर आप लोग क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे तो वहां पे आप लोग सिंपल एमसीक्यूज, असर्शन रीजनिंग के क्वेश्चंस, केस स्टडी के क्वेश्चंस, इन सभी टाइप के क्वेश्चंस को आप लोग बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हो और जो गलती हो रही है उसको वहीं पर रेक्टिफाई करते हुए अपने आप को एग्जाम रेडी बना सकते हो। सो नेक्स्ट एक और चीज निकल के आती है आप लोग के लिए कि जब भी आप लोग क्वेश्चंस को अटेंड करते हो तो केयरफुली उसको अटेंड करने की कोशिश करें। जज्बातों में बह के हम लोग क्या करते हैं कि क्वेश्चन पूछ कुछ रहा है और टिक किसी और पे लगा दिए। आप लोग कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट वर्ड्स को देखना भूल जाते हो, जैसे नॉट हो गया, ऑलवेज हो गई, तो ऐसे टाइप के कुछ वर्ड्स है जो आप लोग को एक्चुअल में क्वेश्चन में फंसा सकते हैं और जो सही आंसर होना चाहिए था उसको आप लोग गलत कर देते हो। तो ऐसे में आप लोग की गलतियां हो सकती है। तो ये सभी चीजें आप लोग की प्रैक्टिस करने से आएगी। कॉन्सेप्ट के बाद आप लोग प्रैक्टिस जरूर करें।
जिससे कि इस तरीके की केयरलेस मिस्टेक से आप लोग बच सकते हो। साथ में जो नेक्स्ट चीज निकल के आएगी वो है टाइम मैनेजमेंट। तो टाइम मैनेजमेंट बहुत जरूरी है एग्जाम प्रिपरेशन के लिए। तो वही मैं आप लोग से कहना चाहूंगा, मॉक टेस्ट की प्रिपरेशन करो 90 मिनट के अंदर, क्योंकि एग्जाम में 90 मिनट ही आप लोग को मिलने वाले हैं, तो उसके अंदर ही आप लोग के सारे क्वेश्चंस कवर अप होने चाहिए। तो आप लोग अपने मोबाइल फोन में अलार्म सेट करिए 90 मिनट का और एक मॉक टेस्ट को रेगुलर आप लोग प्रिपेयर करने की कोशिश करें और चेकआउट करेंगे कितना आप लोग को उसमें बन रहा है और साथ ही साथ कितने टाइम में आप लोग उस पूरे के पूरे मॉक टेस्ट को कवर अप कर रहे हो। और नेक्स्ट और काफी इंपॉर्टेंट डूज आता है वो ये है कि नेगेटिव मार्किंग आप लोग को बिल्कुल भी नहीं है सीबीएसई में, तो सारे के सारे क्वेश्चंस आप लोग को करने हैं। अगर आप लोग को कुछ क्वेश्चंस नहीं बनता है तो उसके लिए जय माता दी। तो चलिए बात करते हैं डोंट्स की। तो सबसे पहले आप लोग के लिए निकल के आता है कि डायरेक्टली आप लोग को एमसीक्यू में नहीं कूद जाना है। मतलब ऐसा नहीं कि आप लोग यार चलो टर्म वन की प्रिपरेशन करते हैं, एमसीक्यू बैंक लगाना चालू कर दिया, ऐसा नहीं है। आप लोग को पहले कॉन्सेप्ट पढ़ना है, उसके बाद आप लोग को प्रैक्टिस करने के लिए एमसीक्यूज सॉल्व करना है। इसके लिए मैंने एक डेडिकेटली वीडियो बनाया हूं, concept versus MCQ, I button पे डाल देता हूं, वहां से जाके आप लोग उस वीडियो को चेकआउट जरूर करना, जिसमें मैंने डिटेल में समझाया हूं कि कॉन्सेप्ट को आप लोग पढ़े या एमसीक्यूज को पढ़े। नेक्स्ट चीज जो निकल के आती है आप लोग के लिए वो ये है कि आप लोग को सिर्फ और सिर्फ एक क्वेश्चन में ही फंसे नहीं रहना। कई बार क्या होता है, जब भी आप लोग क्वेश्चंस अटेंड करना चालू करोगे, जिस क्वेश्चंस को एक्चुअल में टू मिनट्स या थ्री मिनट्स की जरूरत पड़ रही थी, उसमें आप लोग इतने देर वक्त लगा दिए कि आप लोगों ने उस चक्कर में आप लोग के फाइव टू सिक्स मिनट आप लोग के यहाँ पे बर्बाद हो गए। तो कहीं ना कहीं इस वजह से आने वाले जो क्वेश्चंस रहेंगे, अपकमिंग क्वेश्चन जो आप लोग को अटेंड करने हैं, उसमें फिर प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी और ऐसे में प्रेशर डेवलप होने लग जाएगा। और एग्जाम में प्रेशर डेवलप हुआ या फिर एग्जाम देते टाइम प्रेशर डेवलप हुआ तो ये बहुत ज्यादा डेंजरस बात आप लोग के लिए हो जाएगी, क्योंकि अच्छी भली प्रिपरेशन आप लोग की खराब हो सकती है टाइम को देखते हुए कि हमारे पास वक्त कम बचा हुआ है, इतने सारे क्वेश्चंस को हम लोग को करना है अभी। नेक्स्ट जो चीज है वो है कि आप लोग को OMR sheet को सही तरीके से फिलअप करना है। ऐसा नहीं कि कैजुअली कुछ भी कर रहे हो। जैसे कि आप लोग का कई बार होता क्या है कि अच्छी भली आप लोग की प्रिपरेशन रहती है, सब कुछ रहता है, लेकिन आप लोग क्या करते हो, कई चीजों में गलतियां कर देते हो। जिस तरीके से जिस क्वेश्चन में एक्चुअल में OMR sheet में फिलअप करना था उसकी जगह दूसरे में कर दिए, या फिर नेम स्पेलिंग या रोल नंबर इन सब में गलतियां कर लिए। तो इसके लिए आप लोग हो सके तो एक यार मार्केट से OMR sheet की कॉपीज आती है, उसको आप लोग परचेज कर लो और उसमें आप लोग फिल करने की कोशिश करो। धीरे धीरे आप लोग प्रैक्टिस करोगे तो बनने लग जाएगा, अदरवाइज नए नए आप लोग जाओगे तो गलतियां हो सकती है। और नेक्स्ट और काफी इंपॉर्टेंट चीज, आप लोग को अंडर कॉन्फिडेंस और ओवर कॉन्फिडेंस बिल्कुल भी नहीं रहना है। कहीं ना कहीं आप लोग को ये चीज गिरा देगी, तो बेटर है आप लोग न्यूट्रल रहे, एटलीस्ट कॉन्फिडेंट तो रहे कि आप लोग का एग्जामिनेशन बहुत अच्छा जाएगा। तो ये थे Do's & Don'ts जो आप लोग के टर्म वन के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उनको फॉलो अप जरूर करें अपनी प्रिपरेशन के टाइम पे, और जिसके थ्रू आप लोग का बेटर रिजल्ट निकल के आ सके। इसी तरीके से अगर आप लोग चाहते हो इंडिया के बेस्ट प्लेटफॉर्म के साथ अपनी घर बैठे प्रिपरेशन करना टर्म वन की, तो आप लोग Unacademy को ज्वाइन कर सकते हो, जहां पे इंडिया के टॉप एजुकेटर आप लोग को घर बैठे प्रिपरेशन करवा रहे हैं। तो चलिए बताता हूं आप लोग को Unacademy के बारे में।
सो Unacademy आप लोग को प्रोवाइड करता है डिफरेंट डिफरेंट बैचेस, जिसके थ्रू आप लोग जाके अपने पूरे के पूरे कोर्स को कंप्लीट कर सकते हैं, चाहे अगर आप लोग साइंस से हो या फिर आर्ट से हो या फिर कॉमर्स बैकग्राउंड से क्यों ना हो, इंडिया के टॉप एजुकेटर आप लोग की घर बैठे प्रिपरेशन कराने के लिए तैयार है। तो बिल्कुल इन बैचेस को जरूर ज्वाइन करें। डिस्क्रिप्शन में आप लोग को लिंक प्रोवाइडेड है, जिसके थ्रू आप लोग अपनी अपकमिंग जर्नी को प्लान कर सकते हो। इसी तरीके से Unacademy आप लोग को प्रोवाइड करता है एक बेहतरीन फीचर जिसका नाम है आस्क डाउट फीचर, जिसको यूज करके आप लोग अपने अनलिमिटेड डाउट्स को घर बैठे पूछ सकते हो।
जब भी आप लोग को एक होमवर्क करने के लिए असिस्टेंट की भी जरूरत है तो Unacademy का ये आस्क डाउट फीचर आप लोग के लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल है। यहाँ पे आप लोग को डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस के high quality solution Hindi as well as English दोनों में आप लोग को प्रोवाइड है। तो चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ किस तरीके से आप लोग आस्क डाउट फीचर को यूज कर सकते हो। सिंपली आप लोग को Unacademy के एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। वहां पे आप लोग को एक टैब दिखेगा आस्क अ डाउट, उसको क्लिक करने के बाद आप लोग को पूछेगा कि आप लोग को उस फोटो को क्लिक करना होगा जो भी आपका क्वेश्चन है। उस क्वेश्चन को आप लोग को सिंपली क्रॉप करना है और सेंड कर देना है। सेंड करने के बाद आप लोग को सब्जेक्ट चूज करना है कि एक्चुअल में ये कौन से सब्जेक्ट का है, और तुरंत आप लोग को उसका एक्यूरेट आंसर मिल जाएगा। तो है ना कितना आसान। तो बिल्कुल आप लोग इसको यूज करें, घर बैठे आप लोग की प्रिपरेशन में टॉप नॉच बूस्ट लाए। इसी तरीके से Unacademy में आप लोग ज्वाइन होके Unacademy के Subscription के थ्रू आप लोग को वेरियस बेनिफिट्स मिल सकते हैं, जहां पे आप लोग को इंडिया के टॉप educator आप लोग की घर बैठे प्रिपरेशन करवा रहे हैं। अनलिमिटेड एक्सेस होता है सारे के सारे कोर्सेस में, और आप लोग अपने कंफर्ट जोन में बैठ के अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशंस होते हैं, पूरा का पूरा सिलेबस आप लोग का कंप्लीट करवा के दिया जाता है। मेंटरशिप और गाइडेंस प्रोवाइडेड होती है टॉप educator के थ्रू। स्टडी मटेरियल आप लोग को पीडीएफ फॉर्म में मिलता है, प्रैक्टिस टेस्ट होते हैं। इसके अलावा आप लोग को यहाँ पे बैचेस के कोर्सेज भी अवेलेबल है, जिसके थ्रू आप लोग अपने अपकमिंग जर्नी को प्लान कर सकते हो। तो ये रहे कुछ Subscription प्लान Unacademy के। तो आप लोग अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग Subscription प्लान चूज कर सकते हो, और सिंपली आप लोग मेरा कोड AAROGYA-ZAKI यूज करके 10% ऑफ भी पा सकते हो Unacademy प्लस में। इसी तरीके से Unacademy आइकॉनिक में अगर आप लोग जाते हो तो यहाँ पे आप लोग को 360 डिग्री सपोर्ट सिस्टम मिलता है, जहां पे आप लोग को प्लस के बेनिफिट्स तो मिलेंगे, लेकिन उसके अलावा आप लोग को यहाँ पे एक पर्सनल मेंटर मिलेंगे जो आप लोग को वन ऑन वन गाइड करेंगे। लाइव डाउट सॉल्विंग सेशंस आप लोग को मिलेंगे, वीकली रिपोर्ट्स आप लोग को मिलेंगे कि कितने अच्छा आप लोग प्रोग्रेस कर रहे हो, और आप लोग के पेरेंट्स कनेक्टेड रह सकते हैं आप लोग के जो मेंटर रहेंगे उनसे। और साथ में आप लोग को प्रोवाइड रहेगा एक स्टडी प्लानर, जिसके थ्रू आप लोग अपनी बेहतरीन प्रिपरेशन घर बैठे कर सकते हो, और बाकी प्लस के बेनिफिट्स भी इसमें आप लोग को मिलते हैं। इसी तरीके से आप लोग अपना Subscription प्लान कर सकते हो आइकॉनिक का भी अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग। तो सिंपली अगर आप लोग को 10% का डिस्काउंट चाहिए हो प्लस या फिर आइकॉनिक के Subscription के लिए, तो आप लोग मेरा कोड AAROGYA-ZAKI यूज कर सकते हो। या फिर अगर आप लोग किसी भी फ्री क्लासेस में या Unacademy के किसी भी इवेंट में अगर आप लोग ज्वाइन होना चाहते हो, जो एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, बट वहां पे भी एक इनविटेशन कोड मांगता है, तो आप लोग वहां पे AAROGYA-ZAKI यूज कर सकते हो। तो Unacademy के एप्लीकेशन की लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। बहुत सारे बेनिफिट्स है, जरूर एक बार इसको डाउनलोड करके अपनी टॉप नॉच प्रिपरेशन को बूस्ट अप करने की कोशिश करें। सो, इसी तरीके से कंटेंट मैं आप लोग के लिए डिलीवर करता रहता हूं इस चैनल पे, तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि इसी तरीके का मजेदार कंटेंट रेगुलरली मैं आप लोग के लिए लाता रहता हूं। तो मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।